नमस्कार, आप देख रहे हैं live लगातार। आज हम मैं बात करूंगा सप्ताह भर में क्या क्या रहा ज़िले में खास। सबसे पहले हम बात करते हैं शिवालयों की। जी अभी सावन मास चल रहा है और पिछले सप्ताह 25 तारीख की बात करें, उसके बाद छब्बीस से सावन स्टार्ट हुआ था और 26 तारीख को पहली सोमवारी पड़ रही थी, जहां मैं आपको बता दूं कि सोमवारी के दिन में सावन के महीने में सभी शिवालयों में भक्तों की अटूट भीड़ रहती है। लेकिन इस कोविड महामारी के दौरान उस समय शिवालयों में पूरा सुना पन पड़ा हुआ था। लोग भक्त जो इक्का दुक्का भक्त आ रहे थे, वहाँ के पुजारियों से भी हमने बात किया था, तो उनका कहना था कि महामारी के वजह से शिवालयों में भीड़ भाड़ देखने को नहीं मिल रही है और हम लोग जो है सो उसको प्रॉपर तरीके से कोविड गाइडलाइन जो सरकार के द्वारा मिला हुआ उसको हम लोग पालन कर रहे हैं। है जहाँ धर्म कर्म की बात हो रही है तो धर्म कर्म की बात के को लेकर मैं एक बात आपको और बताना चाहूँगा कि जैन मुनि यहाँ पे आई हुई हैं, जिसके लेकर सरस्वती भवन में चतुर्मास कलश की स्थापना की गई है। और हम आपको बता दें कि जैन मुनि जो होते हैं वो बरसातों में चार मास के लिए किसी जैन मंदिर में अपना प्रवास कर लेते हैं, ताकि उनके पाँव से चलने से, उनके पाँव से किसी कीड़े मकोड़े का या किसी कोई वैसा जीव जो उनके पाँव के नीचे आकर के मर नहीं जाए, इसको ध्यान में रखते हुए वो चतुर्मास के लिए किसी न किसी मंदिर में में प्रवास कर लेती हैं। इसकी वजह यह है कि उसको आप ये भी कह सकते हैं कि जैन धर्म धर्मावलंबी जो हैं वो अहिंसा परमो धर्मा के के सिद्धांत पर चलते हैं और अहिंसा परम धर्म ही उनके लिए काम करते हैं। अब मैं बात करता हूँ अपराध जगत की। अपराध जगत के बारे में बता दूँ आपको कि पिछले एक सप्ताह के अंदर Koderma पुलिस ने कई शराब ठिकाने जहाँ पे महुआ शराब बनाया जाता था, जहाँ पे अवैध तरीके से शराब बनाने का काम किया जाता था, उन भट्टियों को ध्वस्त किया गया। और उन भट्टियों को ध्वस्त करने के बाद कुछ लोगों को गिरफ्तारी की भी बात आई, सामने आई थी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जिला मुख्यालय से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित था वो भट्टी, लेकिन कहीं-कहीं ये भी सवाल खड़ा करता है कि जिला मुख्यालय से मात्र दो किलोमीटर की भट्टी दूरी पर ही भट्टी रहने के बाद भी थाना पुलिस को इसकी सूचना नहीं मिलना, ये अपने आप में एक सवाल है। अब अब मैं आगे बात करता हूँ कि जिला जज के द्वारा, प्रधान जिला जज जो है हमारे यहाँ, उनके द्वारा गांजा तस्करों को, जो अवैध गांजा तस्करी के मामले में गिरफ्तार हुए थे, उनको 10 साल के सश्रम सजा मिली है और साथ में एक लाख रुपए का जुर्माना भी लगा। मैं आपको बताता हूँ ऑनलाइन शिकायत प्रणाली के अब अभी उपायुक्त आदित्य रंजन Koderma ने एक ऑनलाइन शिकायत प्रणाली की व्यवस्था की है, जिसमें उन्होंने एक साइट का वेबसाइट लॉन्च किया है, जिसके द्वारा लोग अपनी समस्याओं को उपायुक्त के तक पहुंचा सकते हैं और उपायुक्त के तक इस बातों को पहुंचाने के बाद उनकी समस्या को जल्द से जल्द निदान कर दिया जाएगा। इसलिए इस प्रणाली की शुरुआत की गई है। उसके बाद उपायुक्त की बात करें तो उपायुक्त ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ज़िले के कई तीर्थ स्थल कई तीर्थ स्थल जो है उसका उन्होंने मुआयना किया, जैसे वृंदा वाटरफॉल, जैसे पेट्रो जलप्रपात या या कहें तिलिया डैम। तिलिया डैम में में उन्होंने लोगों को निर्देश दिया कि भाई यहाँ यहाँ पे जो भी पर्यटक आते हैं उनकी सुरक्षा की या उनके लिए विशेष शौचालय या या और भी अन्य सुविधाएँ जो पर्यटकों के लिए होती है वो, वो उसकी व्यवस्था कीजिए, दुरुस्त की जाए ताकि ज़िला में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा मिल सके। अब मैं बात करता हूँ अधिवक्ताओं की। आपको मैं बता दूँ कि पिछले एक सप्ताह के अंदर रांची हाईकोर्ट के अधिवक्ता मनोज झा एवं धनबाद के जिला जज उत्तम आनंद की सुनियोजित तरीके से हत्या कर दी गई थी, जिसकी जांच सीबीआई भी कर रही है। इसको लेकर पिछले शुक्रवार को Koderma अधिवक्ताओं ने भी पूरे राज्य के समर्थन में हड़ताल किया था। इस दौरान जितने भी न्यायिक व्यवस्था में लगे हुए कामकाज थे वो सारे ठप पड़े हुए थे। अब मैं बात करता हूँ बारिश से लोगों का जीना हुआ मुहाल के बारे में। आपको मैं बता दूँ कि लगातार चार दिन से हो रही बारिश की वजह से जिला के मुख्य शहर झुमरी के कई मोहल्ले ऐसे हैं जिसका मैंने कल भी दौरा किया था। उन वो सारे मोहल्ले में कमर से ऊपर तक पानी भरा हुआ था। कई कई घर तो ऐसे मिले थे जो टापू बने हुए थे, जिनका घर से रोड तक निकलना भी मुहाल हो गया था। आप ये भी कह सकते हैं कि उनके घर के आगे तालाब तालाब नुमा, या आप ये ये कह सकते हैं कि पाँच फीट तक पानी भरा हुआ था, जिसके वजह से उनके यहाँ खाना भी बनाना दुर्भर हो गया था। उस दौरान मैंने ये भी देखा कि कई मवेशी भी मिले जो पानी की वजह से कई दिन से सही से खा पी नहीं रहे थे और वो बीमार पड़ने के कगार पे हैं। है तो आपको के सामने मैंने बताया कि सप्ताह भर में पूरे ज़िले में क्या रहा खास। Live लगातार के लिए Koderma से अरुण बर्नवाल।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।